Hi friends, welcome to physics flyer the learner destiny. मैं हूं rajashrikabra, welcome करती हूँ आप सबको ओनली ऑन physics FLYERS, जहाँ पर आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं Complex Number का न्यू टॉपिक जो है अपना multiplication of complex number. Addition and subtraction हो चुका है, अब अपन देखेंगे मल्टीप्लिकेशन। और आपको Complex Number के और भी लेक्चर्स देखना है तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, एक Complex Number लेक्चर सीरीज मिल जाएंगी, उसमें जाकर आप हर एक वीडियो जो है देखकर लेक्चर देख सकते हो और अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं multiplication of complex number. So multiplication of complex number में फर्स्टली अपने पास अगर टू कोई भी आपके पास क्या दिए वाला है, Complex Number दिए वाला है, suppose we have z one and z two, two complex number है अपने पास, तो उसे अपन ने को मल्टीप्लाई करना है। मीन्स अपने को क्या करना है, z one into z two करना है। तो अपन क्या करेंगे, फर्स्टली फॉर्मूला देखेंगे, उसके बाद में अपन उसको एक प्रॉब्लम से सॉल्व करेंगे और उसके बाद में अपन देखेंगे multiplication of complex number by using what, polar form. Okay, एक एक करके स्टेप वाइज जाएंगे। तो अभी अपन क्या करेंगे, सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे। तो suppose you have z1 and z2 two complex number है और z1 जो है वो है आपका पास a plus I B और जो z2 है वो है आपके पास c plus I D। तो मल्टीप्लिकेशन करते वक्त z into z two, z one into z two जो है वो क्या हो जाता है आपके पास a c minus b d plus I A D plus B C, A D plus B C, ये हो जाता है आपके पास फॉर्मूला। मीन्स क्या कि आपको इन दोनों का क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लिकेशन प्लस इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, सॉरी माइनस इन दोनों का multiplication, means A C minus B D plus I फिर ए डी, मतलब ऐसा क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, A D plus B C. Okay, तो अब एक प्रॉब्लम लेंगे और इस फॉर्मूला में उसकी वैल्यू पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे। ओके, तो अगर आपके पास suppose to be Z one जो है वो है three plus four I, okay, Z one is what, three plus four I, और जो जेड टू है आपका वो है आपके पास सेवन माइनस थ्री आई। ओके, आपके पास ये जेड वन और जेड टू है। अब यहाँ पर जो है आपके पास ए क्या है, बी क्या है, ये मैं बता देती हूँ। यहाँ पर ए बी के हिसाब से अभी फर्स्ट ही प्रॉब्लम है इसलिए मैं ए और बी सी डी चारों भी बता देती हूँ आपको। तो यहाँ पर ए क्या है आपके पास थ्री है, बी क्या है आपके पास फोर है, सी क्या है आपके पास सेवन है और डी क्या है आपके पास माइनस थ्री है। तो बस आपको क्या करना है, इस वाले फॉर्मूला में उसको पुट करना है और सॉल्वेशन करना है। अब आप बोलोगे ये वाला फॉर्मूला जो है वो कहाँ से आया, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे अपन पहले और फिर मैं बताऊंगी ये कहाँ से आया। ओके, तो अब यहाँ पर क्या करना है, ए इंटू सी, मतलब A into C minus B into D, B क्या है आपके पास फोर इंटू डी क्या है आपके पास माइनस थ्री प्लस, ये हो गया आपका फर्स्ट ब्रैकेट।
प्लस उसके बाद में क्या है आपका आई कॉमन में, ओके, ए इंटू डी, अब ए इंटू डी मतलब three into minus three plus B into C मतलब फोर इंटू सेवन। ओके, समझा? मतलब इसका क्या हो जाएगा थ्री सेवन जार twenty one minus four minus minus क्या हो जाएगा यहाँ पर प्लस फोर इंटू थ्री हो जाएगा twelve. Okay, twenty one plus twelve plus I यहाँ पर क्या हो जाएगा three into three means minus nine, minus है ना थ्री को इसलिए minus nine plus seven four jar कितना होता है ट्वेंटी एट। समझा आपको ये? तो इसका जो आंसर है वो आपको क्या मिला thirty three plus nineteen I, thirty three plus nineteen I. Okay, this is your answer. So now अब आपके पास क्वेश्चन आया होगा कि ये फॉर्मूला कहाँ से आया, तो ये फॉर्मूला देखो मैं आपको Z one into Z two कर कर बताती हूँ without using formula. Okay, A plus I B into C plus I D. Okay, समझा? अब आपको क्या करना पड़ेगा, ए को इस पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जैसे अपन नॉर्मल मल्टीप्लीकेशन करते हैं ब्रैकेट वाला, तो ए इंटू क्या हो जाएगा सी प्लस आई डी. फिर यहाँ पर क्या करना पड़ेगा आपको आई बी को इस पूरे इससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो plus I B into C plus I D. करो इसे सॉल्व, क्या हो जाएगा आपके पास A C plus I A D plus I B C plus I square B D. Okay, अब आई स्क्वायर की वैल्यू जो होती है, आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है माइनस वन। जब मैंने लेक्चर लिया था प्रीवियस लेक्चर में मैंने पावर ऑफ आई ये पढ़ाया था, तब मैंने आपको बताया था कि आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी माइनस वन। तो अब आई स्क्वायर की वैल्यू मैंने माइनस वन लिख दी, तो ये क्या हो जाएगा माइनस बी डी। ओके, समझा आपको ये? तो आपके पास जो फाइनल आंसर है वो कैसे मिला, देखो ए सी माइनस बी डी मैंने क्या कर लिया साथ में ले लिया और आई की टर्म को साथ में ले लिया, I A D plus I B C. अब इसमें से आई आई कॉमन निकाल लो तो मिल गया कि नहीं आपको ये फॉर्मूला। तो this is your formula for the multiplication of complex number. समझा मैंने फॉर्मूला कैसे आया ये भी बता दिया और एक प्रॉब्लम लेकर भी बता दिया। मैंने जैसे फॉर्मूला आया वैसे भी आप सॉल्व कर सकते हो, या फिर फॉर्मूला अगर आपको लर्न है तो वैसे भी आप उसे क्या कर सकते हो, इजीली सॉल्व कर सकते हो। ओके, I think आपको ये मल्टीप्लिकेशन ऑफ Complex Number समझ गया होगा। अगर नहीं समझा होगा तो आप मुझे comment कर कर पूछ सकते हो जहाँ पर भी आपको कोई भी प्रॉब्लम लगे वहाँ। ओके, क्लियर है यहाँ पर सभी को? ये इरेज करती हूँ मैं। अब अपन जाएंगे कि multiplication of complex number by using what polar form. अब पोलर फॉर्म का मल्टीप्लिकेशन आपको करना है। अब पोलर फॉर्म कैसे होता है आपको पता है। पोलर फॉर्म में जो Complex Number जो होते हैं वो क्या है, Z one equals to R one cos theta one plus I sine theta one. अब देखो यहाँ पे जो पोलर फॉर्म होता है ना वो कैसे होता है, अगर मैं पोलर फॉर्म के Complex Number लिखूँ तो क्या होगा आपके पास Z one equals to R one cos theta one plus I sine of theta one. Okay, two लेना है ना, इसलिए अपन थीटा वन थीटा टू लेंगे। ओके, और आपके पास जो जेड टू है वो क्या होगा आपके पास R two cos of theta two plus I sine of theta two. समझा आपको ये? तो this is, uh, what a complex number in a polar form. Polar form में आपके पास क्या है, ये Complex Number है। अब आपको क्या करना है, सिंपली इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। Multiplication of complex number in a polar form. Polar form में मल्टीप्लाई करना है तो आपके पास क्या हो जाएगा, Z one into Z two equals to R one cos of theta one plus I sine of theta one into R two cos of theta two plus I sine of theta two. Okay, अभी आर वन are to अपन क्या कर लेते हैं, साथ में लिख लेते हैं R one R two. Okay, अब ये क्या करना है, दो ब्रैकेट को मल्टीप्लाई, तो कॉस ऑफ थीटा वन को पहले इस पूरे इससे मल्टीप्लाई करो, क्या हो जाएगा आपके पास cos of theta one cos of theta two plus cos of, यहाँ पर ब्रैकेट में लेंगे अपन, cos of theta one I sine of theta two, ये हो गया। फिर अपन क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास plus, plus I sine of theta one into क्या है cos of theta two. Okay, फिर क्या हो जाएगा यहाँ पर plus I sine of theta one I sine of theta two. समझा आपको ये? कुछ भी नहीं, ब्रैकेट को बस सॉल्व करना है आपको। ओके, समझ आया? तो अब देखो यहाँ पे क्या है, cos of theta one cos of theta two, cos of theta one I sine of theta two. Okay, और यहाँ पर भी क्या है, I sine of theta one cos of theta two. अब यहाँ पर क्या है, आई इंटू आई है, मतलब आई इंटू आई क्या हो गया, आई स्क्वायर। मैंने जैसे आपको अभी बताया आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। अगर मैंने यहाँ पर आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन लिख दिया तो मैं डायरेक्टली यहाँ पर माइनस साइन लगा लूँ और आई निकाल लूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, मैं इस आई को इरेज कर देती हूँ, इस आई को इरेज कर देती हूँ और ये प्लस को अपन अब क्या कर देंगे, यहाँ पर माइनस कर देंगे। समझा? स्टेप मैंने एक सॉल्व कर ली, समझ चुका आपको? ओके, अब देखो यहाँ पर क्या है, अपन क्या करेंगे, जो आई वाले टर्म्स है वो साथ में ले लेंगे और जो बिना आई की टर्म्स है वो साथ में ले लेंगे। अब क्या हो जाएगा फिर आपके पास, ऐसे अगर आपने किया तो आर वन are to. Okay, अब आपको क्या करना है, cos of theta one cos of theta two. Okay, अब इसमें आई नहीं है, किसमें, साइन वाले टर्म में, तो minus sine of theta one sine of theta two, ये आपने क्या कर लिया, साथ में लिख लिया। ओके, देन फिर आपके पास क्या है, प्लस। अब अपन क्या करेंगे, आई की टर्म साथ में लिखेंगे तो आई निकाल लेंगे कॉमन। अब आई यहाँ से कॉमन निकालोगे और यहाँ से कॉमन निकालोगे, तो आई कॉमन निकालने के बाद में देखो आपके पास क्या है, cos of theta one sine of theta two plus यहाँ पर क्या हो जाएगा, sine of theta one cos of theta two. समझा आपको, ये क्लियर है। अब यहाँ पर आपको cos theta one cos theta two minus sine theta one sine theta two, ये फॉर्मूला है, किसका फॉर्मूला है, याद करो ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलेज। देखो cos of theta one cos of theta two minus sine of theta one sine of theta two जो है वो फॉर्मूला है cos of theta one plus theta two. मतलब क्या, अपन ने कॉस ए प्लस बी के फॉर्म में देखा है। देखो cos A cos B minus sine A sine B equals to cos A plus B. तो अपन यहाँ पर ये जो वैल्यू है, ये, ये जो फर्स्ट आपकी टर्म है, इतनी बड़ी टर्म के जगह अपन लिख सकते हैं cos of theta one plus theta two, समझा। और अब यहाँ पर देखो जो दूसरी टर्म है वो क्या है आपके पास, cos of theta one sine of theta two plus sine of theta one cos of theta two. देखो ये फॉर्मूला क्या है, cos A sine B plus sine A cos B equals to sine A plus B. तो ये क्या हो जाएगा, theta one plus theta two. समझा आपको ये। तो आपको क्या करना है, ये दोनों वैल्यूज को रिप्लेस करना है। अब इन दोनों वैल्यूज को रिप्लेस करने के बाद में आपके पास क्या बचा, सो ये दोनों जो वैल्यूज है वो अपन यहाँ पर पुट कर देंगे। तो R one R two equals to आपके पास क्या बच गया, cos of theta one plus theta two plus I sine of theta one plus theta two. समझा आपको ये। तो this is the multiplication is what, polar form. ये किसमें है आपका, पोलर फॉर्म का मल्टीप्लिकेशन है of the complex number, multiplication of complex number using a polar form. और एक बात यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करते वक्त एक याद रखना कि जब आप Z1 and Z2 के क्या ले लोगे, मॉड ले लोगे, जब आप इसका क्या करोगे, मॉड करोगे पोलार नंबर्स के, जब आप कॉम्प्लेक्स, Complex Number जो पोलार फॉर्म में है उसका जब आप मल्टीप्लिकेशन करोगे तो उस चीज़ की, मतलब वो जो आपके पास वैल्यू है उसका अगर आपने मॉड निकाला तो ये जो आपकी सेकंड टर्म है पूरी की पूरी वन हो जाएँगी और आपके पास only R one into R two रहेगा। तो this is the what our answer of mod of Z one into Z two. The modulus of the product of two complex number is the product of their moduli and the argument of the product is the sum of their argument. Okay, ये था यहाँ तक multiplication of the complex number in the polar form देखा अपन ने, अपन ने सिंपल फॉर्म देखा और एक एग्जांपल भी सॉल्व करके देखा। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन क्या करेंगे, division of the complex number देखेंगे और फिर algebra of complex number में कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जिसमें अपन चारों भी चीज का यूज करने वाले हैं, addition, subtraction, multiplication and division. Okay, stay tuned for the next video. तब तक के लिए thank you very much for watching this video. अगर मेरे videos आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ like कर कर ज़रूर बताना। अगर कोई भी प्रॉब्लम आपको होगी तो comment कर कर बताना। अगर आपको कोई सजेशन देने हैं, अ, लेक्चर्स के बारे में तो भी आप comment कर कर मुझे बता सकते हो। और प्लीज़ मेरे channel को subscribe कर दीजिएगा, मीन्स आपको जब भी मैंने videos डाले तब नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you very much for watching this video. Stay tuned for the next video. तब तक के लिए physicsflyers को ऐसे ही प्यार देते रहिएगा।